Hey everyone welcome back. So हमने पिछले वीडियो में देखा है कि बूटस्ट्रैप को किस तरह Django के अंदर यूज किया जाता है और हमने परफेक्टली उसे यूज भी किया है। अब इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं URL tag. हमने पहले ही पढ़ा है URL tag, मगर URL tag से हमने हाइपरलिंक अभी तक क्रिएट नहीं किए है। जैसे कि हमने हार्ड कोडिंग कर रहे थे, जैसे URL लिखते वक्त हमारे हाथों से लिख रहे थे, टाइपिंग कर रहे थे। अगर हम नेविगेशन बार पर किसी होम पर या अबाउट पर क्लिक करें तो उस पेज पे जाना चाहिए। ओके, तो इसके लिए हम हाइपरलिंक सीखने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। URLs, it return a absolute path reference or URL without the domain name matching a given view and optional parameter. Any special character in the resolving path will be encoded using iris to URI. Okay, तो ये हमने ऑलरेडी पढ़ा है, इसे तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो सिंटैक्स देख लेते हैं किस तरह आपको यूज करना है। तो इस करली ब्रैकेट के अंदर पर्सन URLs और यहाँ पे सिंगल कोट के अंदर URLs नेम देना है। ओके, तो इस तरह सिंटैक्स, कई तरह के सिंटैक्स हो सकते हैं, कई तरह के यूज कर सकते हैं आप। ओके, तो अलग-अलग लिखने का तरीका होता है इसका सिर्फ। जैसे कि यहाँ पर लिखा गया है एक URL नेम बनकर यहाँ पे वेरिएबल बनाया गया है। ओके, तो इस तरह भी बना सकते हैं, जैसे कि एज ए रेफरेंस की थ्रो पर आप यहाँ पे वेरिएबल भी बना सकते हैं। उसी तरह अलग-अलग तरीके हो सकते हैं, URL name argument पास कर कर उनकी वैल्यू पास कर सकते हैं अलग-अलग, वैल्यू वन वैल्यू टू। ओके, तो यहाँ पे भी देखना, यहाँ पे डायरेक्टली आप URL नेम के बाद वैल्यू वन वैल्यू टू यहाँ पर पास कर सकते हैं। मगर हमारी कंसेप्ट है यहाँ पर सिंपल सा हमें हाइपरलिंक क्रिएट करनी है। जैसे हम किसी वेबसाइट में चलते हैं तो वहाँ पर किसी नेविगेशन पर, नेविगेशन बार पर क्लिक करें होम या विंडो पर, तो उस तरह हमें उन पेजेस पर रीडायरेक्ट होना है। ओके, तो ये कंसेप्ट सीखनी है। तो आगे बढ़ते हैं पाथ। ओके, तो ये कंसेप्ट हमने ऑलरेडी पढ़ा है, I think URL dispatcher URL pattern में पढ़ा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जल्दी से जाकर देख लीजिए, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा इसकी। ओके, तो ये URL pattern हमने ऑलरेडी पढ़ा है, जैसे कि मैं दिखा दूँ यहाँ पर। तो ये जो है हमने अब तक रूट को पढ़ा है, रूट और views को। ओके, तो ये कीवर्ड आर्गूमेंट हम बाद में देखेंगे, मगर हमें देखना है इस वीडियो में नेम्स। ओके, URL pattern में नेम किस तरह आप डिफाइन कर सकते हैं। It return I element for inclusion in URL pattern. तो इसका सिंटैक्स देख लेते हैं। तो ये अभी तक आपने देखा नहीं तो आप देख लीजिए, क्योंकि हमने URL pattern वीडियो में ये देखा है सारी चीज़ें। ओके, तो आगे बढ़ते हैं, पाथ के बारे में जानते हैं। जैसे कि URL डॉट्स पी वाई के अंदर URL pattern होते हैं हमारे मेन। ओके, अब ये मेन जो होता है रूट होता है, जैसे कि मेन हम URL pattern कहा जाता है। देन यहाँ पर व्यू फंक्शन होता है। ओके, देन यहाँ पे कीवर्ड आर्गूमेंट्स होते हैं, हमने अभी तक इसे पढ़ा नहीं है। ओके, तो ये बाद में देखेंगे कंसेप्ट क्या है, मगर हमें जानना है इस वीडियो में ये नेम। ओके, URL pattern में हम नेम किस तरह डिफाइन कर सकते हैं। ओके, तो इसके बारे में जानने के लिए हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं किस तरह ये लिखा जाता है। जैसे कि हमने बहुत सारे वीडियो में भी देखा है ये URL pattern है, जैसे कि लर्न डीजे और ये view function views dot learn Django, और ये है कीवर्ड आर्गूमेंट। ओके, तो इसके बारे में अभी तो जानना नहीं है हमें, सिर्फ जानना है हमें नेम के बारे में। तो ये नेम क्या है, ये क्यों किस लिए यूज किया जाता है और इसके फायदे क्या है। ओके, जैसे कि यहाँ पे name equals to learn Django दिया गया है, क्यों दिया गया है तो ये बाद में हम जैसे आगे बढ़ेंगे जानेंगे। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे URL pattern देखना, तो फॉर एग्जांपल जैसे कि हम नॉर्मली लिखते हैं path about slash then view function, और ये अबाउट हमें जो जिस फंक्शन को रेंडर करना है ये यहाँ पर लिखा जाता है नॉर्मली। ओके, अगर मैं यहाँ पे नेम के साथ यूज़ कर लूँ, जैसे कि यहाँ पे देखना, पहले तो हमें क्या करना होता है, नेम को यूज़ करने से पहले जैसे HTML page के अंदर एंकर टैग होता है। ओके, अगर आपको बेसिक पता है तो एंकर टैग पता ही होगा। ओके, एंकर टैग के अंदर आपको क्या करना होता है, यहाँ पे हाइपरलिंक क्रिएट करनी होती है। हाइपरलिंक मतलब आपको स्लैश देना है और जिसके लिए भी आपको हाइपरलिंक क्रिएट करना है यहाँ पे अबाउट लिखना है। ओके, और जिसका नाम है अबाउट, ये नाम है। ओके, सिंपल जो आपको नेविगेशन बार में दिखता है ये नाम और ये हाइपरलिंक। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब हाइपरलिंक लिखने के बहुत सारे तरीके होते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखना, जैसे कि यहाँ पर ये हमने डबल करली ब्रेसेस के अंदर ये भी लिखा है। ओके, और ये अबाउट तो नाम है जस्ट, अब ये एंकर टैग है। अब इस लिखने का तरीका देखना, ये डिफाइन अबाउट, जैसे कि हम फंक्शन में लिखा है व्यू फंक्शन के अंदर रिटर्न रेंडर रिक्वेस्ट, ये जो कि इसका पाथ है जो कि about dot H T M L को ये रेंडर कर रहा है। अब इसके अंदर हमने डिक्शनरी पास किए हैं, ये भी देन कोड और स्लैश अबाउट। अब डिक्शनरी के अंदर आपको पता होगा ये की होती है और ये वैल्यू होती है। ये वैल्यू कहाँ से आ रही है, ये URL pattern से आ रही है यहाँ से। ओके, और ये जो है, ये जो ये भी है, ये की है। अब यहाँ पर हमने यूज किया इसका, इसका मतलब ये किसे जो भी वैल्यू है इसके अंदर यहाँ पर जाएगी और ये यहाँ पर रिडायरेक्ट करेगी। ओके, अब इससे क्या फ़ायदा होता है, जैसे आप वेरिएबल बनाते हैं, ओके, जैसे मैंने यहाँ पर स्लैश अबाउट लिखा डायरेक्टली, इससे ये एक फ़ायदा होता है, जैसे कि मुझे यहाँ पर बहुत सारे अबाउट लिखने हैं। ओके, मैंने अबाउट लिख लिए, हम्म, अब अबाउट तो लिख लिए, डायरेक्ट अबाउट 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 कितने सारे एच एच रेप लिख लिए मैंने। ओके, हाइपरलिंक के लिए।
अब एंकर टैग तो लिख लिया मैंने अबाउट अबाउट, अगर मुझे URL पैटर्न को चेंज करना है, यहाँ पर अबाउट की जगह मुझे अबाउट अस लिखना है, समझिए। ओके, यहाँ पर मुझे अबाउट अस लिखना है। ओके, अब क्या होती है चीज़ें, मुझे हर एक चीज़ को इस एंकर टैग को यहाँ पे अबाउट अस लिखना होगा। ओके, हर एक चीज़ के लिए अबाउट अस, कितने सारे मैंने हाइपरलिंक बनाया अबाउट के लिए, बहुत सारे पेजेस है समझिए आप, उनमें मुझे चेंजेस करना है अबाउट अस, हर एक पेज के अंदर मुझे जाना होगा और अबाउट अस लिखना होगा। मगर इस वेरिएबल की मदद से आप उसको आसान कर सकते हैं। किस तरह, ये तो, ये तो क्या है, यहाँ पर जो है ये की कहा जाता है, यहाँ पर वेरिएबल कहा जाता है आपके जो भी एचटीएमएल पेज के अंदर। ओके, अब मुझे सिर्फ यहाँ पर अबाउट अस किया आपने तो सिर्फ मुझे यहाँ पर अबाउट अस लिखना होता है। ओके, इसकी वैल्यू तो चेंज हो चुकी है, ये जो है वेरिएबल है, अब इसे आपको चेंजेस नहीं करनी होंगे। तो यही फायदा होता है, अलग-अलग तरीके होते हैं लिखने के। ओके, इससे भी बेहतर जानेंगे हम आगे तो किस तरह लिखा जाता है। तो यहाँ पे देखना, जैसे कि हमने URL पैटर्न में या एक्सटेंड में सीखा है, अलग-अलग स्टैटिक फाइल्स में सीखा है, उसी तरह इसके Django के अंदर भी दिया जाता है URL पैटर्न। जैसे कि ये curly braces person URL single quote के अंदर यहाँ पे ये जो है नाम होता है URL का। ओके, अबाउट अस, और ये जो है नेम सिंपल जो आपको डिस्प्ले कराना है। ओके, अब देखना इसे लिखने का तरीका, जैसे कि हमने यहाँ पे दिया है URL पैटर्न, अब अबाउट अस, उसी तरह यहाँ पे रेफरेंस भी बना सकते हैं एज ए बी सी। इसका रेफरेंस, रेफरेंस से क्या होता है, या वेरिएबल्स आप जैसे एज ए रेफरेंस बनाते हैं, इससे बहुत सारे फायदे होते हैं, क्योंकि आपको हर बार ये सारी चीज़ें लिखने की ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ आपको लिखना है ए बी सी। तो इस तरह भी फायदे होते हैं। ये एक बेहतर एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पे देखना, जैसे मुझे URL टैग मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, ओके, और इसका एंकर टैग बनाने, बनाते वक्त आपको क्या करना है, सिर्फ यहाँ पे ए बी सी लिखना है, क्योंकि हमने इसका रेफरेंस बना लिया। बहुत सारे तरीके हैं, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपको। ओके, हमें इसे बेहतर जानना है, जैसे हम एग्जाम्पल में जाएंगे रियल कोडिंग में तो हम इसे बेहतर जानेंगे। ओके, जस्ट आप यहाँ पे आप थेरेटिकली जान लीजिए कि ये चीज़ें किस तरह वर्क करते हैं। अब URL पैटर्न बेहतर जानने के लिए हम जैसे कि नेम के बारे में जान रहे हैं, और ये जो है हमें इसे यूज़ करना है मोस्टली। अभी ये URL पैटर्न है, ये पाथ है, जैसे हम यहाँ पे लिखते हैं नॉर्मली, आप यहाँ पर किस तरह लिखेंगे, ये जो है डिक्शनरी के अंदर about slash views dot about, जैसे कि व्यू फंक्शन, और इसका नाम है नेम अबाउट अस। अब जब मैं मुझे यहाँ पर URL पैटर्न को चेंज करना है तो आप बिल्कुल सही से यहाँ पे चेंज कर सकते हैं।
ओके, अबाउट अस कर लो, अबाउट वन टू थ्री कुछ भी कर लो, मगर आप जब नेम नेम लिखते हैं तो आपको यहाँ पे चेंजेस करनी नहीं होती है। अब ये नेम तो एक बाय डिफ़ॉल्ट होगा, जैसे कि अबाउट अस, आप यहाँ पर कुछ भी चेंज कर लो क्योंकि ये URL पैटर्न के अंदर ही है, तो यहाँ पर नेम आप कुछ भी दे सकते हैं, मगर URL को आप कुछ भी चेंज किया तो इससे कोई मतलब चेंजेस नहीं होते हैं। ओके ओके सिर्फ आप इतना ध्यान रखिए कि आपको, मुझे इसे हटा देता हूँ कि जब आप नेम को यूज़ करते हैं तब आपको ना इस जो URL पैटर्न है हमारा ये अबाउट अस, इसमें कुछ भी चेंजेस किए हुए हैं तो आपको यहाँ पर आपको चेंजेस नहीं करने होते, जैसे कि एंकर टैग के अंदर। ओके, सिर्फ आपको चेंजेस कहाँ पर करना है, ये जो नेम है सिर्फ आपको नेम बाय डिफ़ॉल्ट रखना है। ओके, तो इस तरह URL पैटर्न को आप नेम की यहाँ पे नेम की रेफरेंस के थ्रू आप यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। तो इसे बेहतर जानते हैं हम कोडिंग में जाके। तो चलिए Visual Studio Code के अंदर चलते हैं। तो हम यहाँ पे आ चुके हैं Visual Studio Code में। तो सिंपल एक प्रोजेक्ट बना लेते हैं न्यूली। तो यहाँ पे Django और यहाँ पे लिखना है एडमिन, ओके एडमिन, और यहाँ पे लिखना है start, okay start, start spelling सही से होनी चाहिए, स्टार्ट प्रोजेक्ट, और यहाँ पे CodeWithKiran fifteen number, fourteen number तक हमने ऑलरेडी बनाया हुआ था। तो यहाँ पे 15 नंबर का यहाँ पे प्रोजेक्ट बन चुका है। ओके, तो न्यूली, ओके, तो हमें क्या करना है, सिंपल जो पिछला वीडियो बनाया था हमने बूटस्ट्रैप के साथ, उसी दो एप्लीकेशन को हमें कॉपी पेस्ट करना है। तो इसके लिए आपको पिछला वीडियो देखना ही ज़रूरी है क्योंकि उसी पर आधारित सारे प्रोजेक्ट होंगे आगे के। ओके, आगे की ट्यूटोरियल भी होंगे। तो हमें क्या करना है, सिंपल, जैसे कि मुझे URL पैटर्न बनाने के लिए एचटीएमएल के पेजेस या हमें कोई चीज़ें नहीं चाहिए बूटस्ट्रैप वगैरह, फिर भी मैं इसी से यूज़ करके आपको दिखाऊंगा क्योंकि आगे जाकर आपको कोई दिक्कत ना हो। ओके, URL पैटर्न बनाते वक्त। ओके, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, तो आपको क्या करना है, जैसे पिछला हमारा जो भी प्रोजेक्ट है उसमें से कोर को कॉपी करना है, जैसे हमने पिछले वीडियो में भी किया था, कोर को कॉपी करना है। मैं इसे हटा देता हूँ, कोर और कोर्स को कॉपी कर लो क्योंकि इन दोनों की जो भी URL सेटिंग है, कुछ भी चीज़ें हैं, ये इंडिपेंडेंट है। और आपकी जो कोड विथ 14 है, इसकी जो URL कॉन्फ़िगरेशन या इसके जो भी सेटिंग्स है इस प्रोजेक्ट के साथ है, तो इसको कॉपी नहीं करना है आपको, सिर्फ आपको अलग से इन एप्लीकेशन को कॉपी करना है। ओके, और चलते हैं 15 के अंदर। ओके, 15 के अंदर कॉपी पेस्ट कर लेना। अब ये दो एप्लीकेशन बनाने के बाद जब भी हम यहाँ से बनाए या किसी से भी कॉपी पेस्ट कर ले, क्योंकि इसके साथ हमने अभी तक Django को बताया नहीं कि ये दो एप्लीकेशन हमने यहाँ पर लिए हैं या बनाए हुए हैं। ओके, तो इसके लिए इसके लिए आपको क्या करना होगा, तो इसके अंदर चलते हैं और सेटिंग डॉट पी वाई के अंदर चलते हैं और इसे हमें पहले इंस्टॉल करना होता है। ओके, तो इसे हटा देता हूँ नीचे को, और इंस्टॉल करने के लिए सिंपल जो हमने अभी तक मेथड यूज़ की है कोर, ओके, जो एप्लीकेशन का नाम है कोर स्लैश कॉमा, देन यहाँ पे आपका सेकंड एप्लीकेशन है कोर्स और यहाँ पे कॉमा, कंट्रोल एस कर लेना, ये सेटिंग डॉट पी वाई का काम हो चुका है। ओके, तो इसे हटा देते हैं और हमें क्या करना है, इसके अंदर जो URL pattern है, हमने URL pattern को भी यहाँ पे छेड़छाड़ नहीं की है। ओके, तो इसके लिए हमें URL pattern जो कोर के लिए URL pattern है, जो हमने URL pattern किस लिए बनाया है, तो ओके, तो मैं इसे हटा देता हूँ। जो व्यू डॉट पी वाई के लिए, इन दोनों के लिए हमने इसे कहा, क्या कहते हैं, हम इसे प्रोजेक्ट लेवल पर कह रहे हैं। ओके, हमें यूज़ करना है, तो इसके जो भी URL pattern है इनर प्रोजेक्ट के अंदर होंगे, तो इनर प्रोजेक्ट के अंदर तो URL ये न्यूली प्रोजेक्ट हमने बनाया है, क्योंकि यहाँ पर तो URL pattern हमने बनाए हुए नहीं है। तो पिछले URL pattern जो 15 की 14 के अंदर है उसी को कॉपी पेस्ट करना है, सिंपल URLs और सिंपल इस इंक्लूड तक कॉपी कर लो, कॉपी करके इससे हटा दो और चलते हैं 15 के अंदर और ये CodeWithKiran 15 और URLs और सिंपल यहाँ तक पेस्ट कर लो और कंट्रोल एस कर लो। हर एक चीज़ को आप जब भी यहाँ पे लिखते हैं तो आपको कंट्रोल एस करना चाहिए। ओके, तो इसे हटा देते हैं। अब हमारा कॉन्फ़िगरेशन बिल्कुल सही है। ओके, अब हम इसे रन भी कर सकते हैं, देखते हैं जो कि हमें रन करना है इसे python manage dot P Y run server, देखते हैं ये काम करता है या नहीं। तो हमने क्या गलत लिखा, ओके, तो पहले तो हमें जाना होगा कोड के अंदर। ओके, प्रोजेक्ट के अंदर CodeWithKiran, जैसे CodeWithKiran 15, ये भी आपको ध्यान रखना है, कभी-कभी मैं भूल जाता हूँ। ओके, तो हम 15 के अंदर आ चुके हैं। सिंपल हमें इसे रन करना है, python manage dot P Y run server, enter press. Okay, तो यहाँ पर डिप्लॉयमेंट सर्वर स्टार्ट हो चुका है हमारा। सिंपल इसे कॉपी कर लेते हैं और देख लेते हैं इसे यूज़ करके यहाँ पर, और यहाँ पे सिंपल हमें क्या करना है, यहाँ पर पेस्ट करना है। ओके, और इंटर प्रेस कर लेना। ओके, तो ये बिल्कुल सही से काम कर रहा है। देखना यहाँ पे ये नेविगेशन बार, ये प्राइमरी, सेकेंडरी, सक्सेस, ये बटन्स थे हमारे बूटस्ट्रैप के। ओके, तो मैं उसी के साथ आपको यूज़ करके दिखा रहा हूँ। जब भी आप यूज़ कर सके रियल टाइम प्रोग्राम या रियल टाइम प्रोजेक्ट के अंदर तो आपको आसानी हो। ओके, अब देखना ये नेविगेशन बार्स है। ओके, नेविगेशन है, जैसे कि यहाँ पर होम पर क्लिक करने के बाद होम में जाना चाहिए, अबाउट पर क्लिक करो अबाउट में, कॉन्टैक्ट पर क्लिक करो तो कॉन्टैक्ट पर, मैं इसे कॉन्टैक्ट की जगह इसे कोर्स कर लेता हूँ। ओके, कोर्स के अंदर चलना चाहिए। अब इन सारी चीज़ें ये नेविगेशन के बाहर जाना चाहिए। जैसे कि हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, यहाँ पे लिख रहे हैं अपने ओर से, जैसे मैं यहाँ पे अबाउट लिखो, ये अबाउट के अंदर चाह रहा, यहाँ पे देखना this is about page. Okay, तो उस तरह नहीं करना है, हमें हार्ड कोडिंग नहीं करनी है, हमें यहाँ पर क्या करना है, डायरेक्टली हाइपरलिंक बनाना है। जब भी मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो ये ऑटोमेटिकली जाना चाहिए। ओके, तो इस तरह हमें बनाना है। तो चलते हैं यहाँ पर, तो इस तरह बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, तो चलते हैं यहाँ पर, जैसे कि कोर के अंदर, यहाँ पे टेम्पलेट्स के अंदर, और टेम्पलेट्स के अंदर base dot H T M L है यहाँ पर। ओके, जैसे कि ये base dot H T M L है। ओके, तो यहाँ पर आप ये नेविगेशन बार है हर एक चीज़ के लिए, ओके, हर एक पेज के लिए। ओके, क्योंकि ये एक्सटेंड कर रहा है हर एक पेज के लिए base dot H T M L.
अब टेम्पलेट इनहेरिट तो कर रहा है तो यहाँ पर इसका हाइपरलिंक बनाने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं। ओके, तो हम यहाँ पे एंकर टैग में इसे डाल लेते हैं। एक तरीका ये भी है, एंकर टैग में डाल लो और इस होम को हम कट करके यहाँ पे डाल लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर और इसे क्लोज कर लेते हैं। उसी तरह हर एक चीज़ को हम इस तरह कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, तीनों और इस अबाउट को और कॉन्टैक्ट की जगह मैं यहाँ पे कोर्स करने वाला हूँ। ओके, ये होगा अबाउट। जस्ट ये आपको जहाँ पर आपको यूज़र इंटरफेस के नाम होते हैं ये दिखाने के लिए होते हैं। ओके, अबाउट और यहाँ पे कोर्स कर लेता हूँ, कॉन्टैक्ट की जगह कोर्स में जाना है ना हमें। और यहाँ पे ये तीनों तरीके से आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे आपको URL pattern के लिंक देने होते हैं। ओके, अब यहाँ पे कुछ नहीं तो आपको कोई आपको शो नहीं करेगा। कंट्रोल एस करके देखते हैं। जैसे कि चलते हैं हम यहाँ पर और यहाँ पे मैं रिफ्रेश कर लो तो यहाँ पे देखना ये हाइपरलिंक बन चुके हैं, यहाँ पे ब्लू ब्लू लाइन। ओके, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा है। अबाउट पर क्लिक करो तो ये अबाउट, होम पर क्लिक करो तो ये दोनों एक ही आ रहे हैं। ओके, क्योंकि हमने ये अबाउट पर लिखा है। अगर मैं यहाँ पे हार्ड कोडिंग कर लो, होम पर चले जाओ तो यहाँ पे देखना ये होम पर आ रहा है। ओके, मगर ये जब मैं यहाँ पे अबाउट पर क्लिक करूँ तो ये अबाउट में नहीं जा रहा है। तो इस तरह ये किस तरह कर सकते हैं आप, तो चलते हैं यहाँ पर। जैसे कि ये होम पेज पर ये ब्लैंक ही है, ओके, ब्लैंक ही रहेगा, मगर यहाँ पे आपको URL pattern को देना होता है। अब ये URL pattern कहाँ से देखकर आप लिखेंगे, जैसे कि ये स्लैश मैंने अबाउट लिखा। ओके, अब ये कहाँ से देखकर लिखेंगे आप, तो यहाँ पे दे चलते हैं यहाँ पर। जैसे कि इसका URL pattern है, इसका base dot H T M L का URL pattern कहाँ पर लिखे गए हैं, ये जो base dot H T M L है कहाँ पर रेंडर कर रही है, तो ये भी देखना होता है। ओके, और ये अबाउट ये कहाँ पर रेंडर कर रहा है, जिसकी base dot H T M L कहाँ से रेंडर कर रहा है, तो यहाँ पे चलते हैं व्यू को, views डॉट पी वाई, ये रेंडर कर रहा है अबाउट में, यहाँ पर व्यू फंक्शन के अंदर, और course about dot H T M L. और ये इसका फंक्शन का views कहाँ पर URL pattern है इनके डिफाइन किए गए हैं। अब इसके URL pattern कहाँ पर डिफाइन किए गए हैं, तो ये कोर है, जैसे कि हम इसे प्रोजेक्ट लेवल पर यूज़ कर रहे हैं तो इसकी URL pattern यहाँ पर डिफाइन किए गए हैं U R L dot P Y के अंदर। ओके, तो इसे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखना ये अबाउट व्यू डॉट अबाउट, यहाँ पे ये इस व्यू फंक्शन को ये URL pattern इंक्लूड कर रहे हैं। ओके, तो हमें क्या करना है, इसका जो भी URL pattern है अबाउट, यही नाम यहाँ पे लिखना है, जैसे हमने यहाँ पे लिखा है अबाउट। मगर यहाँ पर एक ध्यान रखना है आपको, ये स्लैश लगाना है। अगर स्लैश नहीं लगाएंगे आप तो URL pattern के अंदर घुसेंगे ही नहीं। ओके, तो ये भी ध्यान रखना है, ये URL pattern जो है यहाँ पर हम इस तरह लगाते हैं, ओके, स्लैश उसके बाद अबाउट के बाद। मगर जब आप base dot H T M L या एच टी एम एल पेज के अंदर जब हाइपरलिंक बनाते हो तो पहले आपको स्लैश लगाना है, देन नाम लिखना है। वही नाम होना चाहिए जहाँ पर यहाँ पर ये है। आप कंट्रोल एस करके देखते हैं इसे और चलते हैं हमारे यहाँ पर और यहाँ पे रिफ्रेश करके देखते हैं।
तो ये रिफ्रेश हो चुका है। चलिए तो यहाँ पे अबाउट पर क्लिक करके देखते हैं, बिल्कुल सही। तो यहाँ पे देखना this is about page. अगर मैं यहाँ पे होम पर क्लिक करूँ तो ये होम पर नहीं जा रहा क्योंकि हमने होम का URL पैटर्न लिखा ही नहीं, तो ये अबाउट के अंदर आ रहा है बिल्कुल सही से। ओके, तो यहाँ पर चलते हैं और होम के लिए हम स्लैश लगाते हैं, सिर्फ ब्लैंक स्लैश, और कंट्रोल एस कर लेना और चलते हैं यहाँ पर और यहाँ पे आप रिफ्रेश कर लो और होम पर चलिए तो यहाँ पे देखना ऑदर और होम, ये सुपर क्लास से आ रहा है ऑदर भी और ये होम। और अबाउट पर क्लिक करें तो ये अबाउट पर जा रहा है, this is the about page. अब कोर्स के लिए जाना है तो सिंपल क्या कर सकते हैं आप, कोर्स के लिए जो भी URL पैटर्न है कौन सा लिखना है आपको, URL पैटर्न जो कोर्स के लिए लिखा है हमने, तो मैं इसे क्लोज कर लो, इसे भी क्लोज कर लो। जैसे कि ये कोर्स है, कोर्स के अंदर views डॉट पी वाई है, ये इसे हमें रेंडर करना है और ये किसे कर रहा है course input dot H T M L को। और ये कहाँ इसके जो URL पैटर्न है course dot H T M L के, तो यहाँ पर है URL डॉट पैटर्न। अब इसमें दो दिक्कत है, जैसे कि यहाँ पर हमने लर्न डीजे लिखा है, ओके, ये लर्न डीजे है, यहाँ पर एक URL पैटर्न है इनसाइड एप्लीकेशन के अंदर, और उसका जो मेन URL पैटर्न है कहाँ पर है, CodeWithKiran 15 के अंदर ये, और इसका जो URL पैटर्न है कोर स्लैश इंक्लूड, ये किसे इंक्लूड कर रहा है course dot H T M L को। देन ये कहाँ पर कर रहा है course dot course dot U R Ls के अंदर। जैसे कि ये कोर्स है और इसके अंदर ये यू आर एल्स है और ये इसके बाद लर्न डीजे आ रहा है। तो आपको यहाँ पर एक ध्यान रखना है, जैसे कि यहाँ पर आपको लिखना है पहले तो स्लैश लगाना ये ज़रूरी है, कोर स्लैश, देन इसका जो भी URL है इसके बाद का URL, जैसे हम हार्ड कोडिंग में भी कर रहे थे, ओके, तो ये लर्न डीजे को भी कॉपी कर लो और यहाँ पे पेस्ट कर लो। तो इस तरह URL आपको डिफाइन करना है, slash core slash learn DJ. अब ये किस तरह URL हिट होंगे, तो
ये यहाँ पर और इसे रिफ्रेश कर लेते हैं फर्स्ट। तो रिफ्रेश करना जरूरी है और होम पे चलते हैं तो परफेक्टली हम होम पे आ रहे हैं, this is a home page. उसी तरह अबाउट में चलते हैं, अबाउट में भी आ रहे हैं और यहाँ पे कोर्स में चलते हैं। तो यहाँ पे देखना बिल्कुल सही से हम कोर्स में भी आ चुके हैं यहाँ पर URL पैटर्न के जरिए। हम हाइपरलिंक परफेक्टली बना लिया है, हर एक चीज यहाँ पे रीडायरेक्ट हो रही है। This is a course page, okay. तो ये एक तरीका है कि हम URL पैटर्न
किस तरह डिफाइन करते हैं, किस तरह आप
URL पैटर्न को हाइपरलिंक में
कन्वर्ट कर सकते हैं। अब ये तरीका तो सिंपल है, नॉर्मली जैसे हम यूज करते हैं, हमें सीखना था नेम को यूज करके। अब ये भी अप्रोच सही होगा, मगर इसमें एक दिक्कत होती है, तो यहाँ पे दिखा दो आपको तो क्या दिक्कत आती है। जब मैं यहाँ पे अबाउट कहीं बार लिख लो, जैसे यहाँ पर, ओके, मुझे बहुत बार लिखना है, जैसे कि 200 बार कितने सारे अबाउट लिखने हैं, ओके, तब क्या होता है, जैसे मुझे URL पैटर्न, इस अबाउट के लिए URL पैटर्न कहाँ पर है, ये यू आर एल्स, मैं इसे हटा देता हूँ, ये यू आर एल्स नहीं है, ये कोर के अंदर, तो ये कोर, ये जो अबाउट है हमारा इस कोर्स के अंदर है और इसका व्यू फंक्शन कहाँ पर है, ये, ये अबाउट इसे रेंडर कर रहा है। अब इसे ये कॉल कहाँ पर हो रहा है, ये फंक्शन ये कॉल हो रहा है इसे चलते इसे क्लोज करके ये जो है हम प्रोजेक्ट लेवल पर काम कर रहे हैं कोर को, तो इसके URL pattern यहाँ पर है। जब मैं यहाँ पे URL pattern अबाउट की जगह URL pattern को चेंज कर लो, जैसे कि अबाउट अस, और यहाँ पे कंट्रोल एस कर लो और चलते यहाँ पर, और यहाँ पे चल के मैं इसे रिफ्रेश कर लेता और मैंने इस पेज को रिफ्रेश कर लिया तो यहाँ पे देखना पेज नॉट फाउंड, ये क्यों बोल रहा है? जैसे कि हम यहाँ पर चले और मैं इसे हटा देता हूँ और इसे, तो हमने जो URL pattern जो हाइपर लिंक दिए हैं तो ये अबाउट लिखा है, okay, about slash slash about. मगर जब हम URL pattern को चेंज कर लिया, यहाँ पर अबाउट अस कर लिया, तो ये बिल्कुल अलग से बन चुका है। ये जो है URL pattern अलग है और इसका जो बेस ना, बेस के अंदर जो अबाउट हमने लिखा है HTML के अंदर, ये अलग नाम है। जैसे कि मैं फर्स्ट लिंक को कर लो अबाउट अस और कंट्रोल एस कर लो, क्योंकि हमें चेंज करना होगा, हर एक चीज़ को चेंज करने के बाद ही हर एक चीज़ को ये चेंजेस कर पाएगा। जैसे कि हम देखते हैं फर्स्ट यहाँ पर, मैं यहाँ पर चेंज कर लो, ओके, अबाउट अस और स्लैश यानी कि इंटर कर लो, तो ये बिल्कुल सही से काम कर रहा है। मगर जैसे कि आप ये अबाउट या इस अबाउट पर किसी पर अबाउट पर क्लिक करेंगे तो ये काम नहीं करेगा। जैसे पहले पर काम करेगा क्योंकि हमने अबाउट अस लिखा है उसके अंदर। अगर मैं सेकंड पर क्लिक करूँ, सेकंड लिंक पर, पेज नॉट फाउंड, क्योंकि यहाँ पर ये मिल ही नहीं रहा है। किस तरह, जैसे कि ये अबाउट अस, जैसे ये URLs है, तो इस सिचुएशन में इस तरह तो काम नहीं आएगा। ओके, हर एक चीज़ को बार बार आपको चेंज करना, मतलब आपको कोड को एक बहुत ही डिफिकल्ट में डालना होता है। जैसे कि बार बार कोड लिखना एक बेहतर प्रोग्रामर नहीं कहा जाता है या बेहतर तरीका नहीं कहा जाता है। ओके, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर, तो आपको एक बता दूँ, इन्हें हटा देता हूँ। तो यहाँ पे एक हमारे पास एक तरीका है इसे बेहतर बनाने के लिए। सिंपल क्या करते हैं, मैं इसे अबाउट ही रख देता हूँ। ओके, अबाउट, और मैं क्या करता हूँ नीचे इसी तरह एक कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ और मुझे यहाँ पर URL pattern को डिफाइन करना है। अब URL pattern डिफाइन करना है मतलब क्या करना है आपको, तो इस अबाउट को मैं इस लिंक को हटा देता हूँ और यहाँ पे आपको URL लिखना है। तो किस तरह आपको लिखना है, सिंगल कोट के अंदर, ओके, सिंगल कोट के अंदर डबल कोट लिख लिया, पर्सन पर्सन और स्पेस, और इसके अंदर आपको क्या करना है, सिंपल सिंगल कोट डिफाइन करना है और सिंगल कोट के अंदर आपको नाम लिखना है URL का। ओके, पहले तो यहाँ पे आपको स्लैश स्लैश के बाद यानी कि पर्सन पर्सन के बाद यहाँ पे लिखना है URL। ओके, URL के बाद यहाँ पर लिखना है आपको। अब यहाँ पे URL pattern का नाम लिखना है, जैसे कि मैं यहाँ पे लिख लूँ अबाउट अस। अगर मैं यहाँ पे अबाउट अस लिख लिया, देखना यहाँ पे अबाउट अस लिख लिया, और इसके बाद यहाँ पे देखना, यहाँ पे मैं यहाँ पे अबाउट ही कर लूँ। ओके, यहाँ पर अबाउट है और base dot H T M L के अंदर मैंने जो नाम लिखा है अबाउट अस लिखा है। ओके, अब इससे ये फ़ायदा होता है, आपको क्या करना होता है यहाँ पर, यहाँ पर आपको डिफाइन करना होता है स्लैश, स्लैश के बाद नेम लिखना, ओके स्लैश नहीं कॉमा लगाना है, सॉरी, नेम और इक्वल्स टू, इक्वल्स टू के बाद सिंगल कोट के अंदर उस जहाँ पर आपको नाम देना है, जैसे हमने यहाँ पर नाम दिया है अबाउट अस, इसी को कॉपी कर लो और यहाँ पे सिंपल आपको नाम देना है। अब इससे एक फ़ायदा होता है, जैसे यहाँ पर मैं URL pattern में कुछ भी चेंजेस कर लूँ, यहाँ पर अबाउट के जगह कुछ भी मैं आगे बताऊंगा आपको, इस नेम को सिर्फ आपको पकड़ना है अबाउट अस को। यहाँ पे अबाउट अस लिख लो, किसके अंदर, यहाँ पे URL pattern के अंदर आपको डिफाइन करना है, जैसे आपने यहाँ पर लिखा है। ओके, और ये देखना कंट्रोल एस करके ये बिल्कुल सही काम करता है या नहीं। चलिए इसे रन करके देखते हैं। फिर से आपको कंट्रोल एस करना है, हर एक चीज़ को आपको रन करना है पहले, क्योंकि ये रिफ्रेश होता है, ऑटोमेटिकली रीलोड होता है। तो आपको क्या करना है, तो चलिए यहाँ पर चलते हैं और इसे रिलोड करते हैं पहले। तो रिफ्रेश कर लो और चलते ही ये अबाउट फर्स्ट वाला अबाउट है हमारा, और यहाँ पर सेकंड वाला अबाउट पर क्लिक करेंगे हम। तो जैसे हमने नेम वाला लिखा था यहाँ पर, ये वाला, ये दोनों काम कर रहे हैं। जैसे ये अबाउट अस लिखा हमने, तो मैं यहाँ पर भी चेंज कर लेता हूँ अबाउट अस, कंट्रोल एस कर लेना, ये देखना नीचे ये ऑटोमेटिकली रीलोड होता है। ओके, और इसे चलते इसके अंदर और इसे रीलोड करते हैं। तो यहाँ पे देखना, अगर मैं यहाँ पे होम पर भी क्लिक करूँ, ये होम पर आ रहा है, ये अबाउट पर क्लिक करूँ तो ये अबाउट पर चल रहा है, दिस इज अबाउट पेज। अगर मैं यहाँ पे अबाउट अस पर भी क्लिक करूँ तो देखना ये अबाउट पर ही आ रहा है। क्यों आ रहा है, यहाँ पे देखना, यहाँ पर मैंने नेम चेंज किया है अबाउट अस। ओके, अब इसका, इसका जो भी कॉन्टैक्ट है ये कहाँ पर जा रहा है, इंक्लूड यहाँ पर अबाउट अस, ये नेम को पकड़ रहा है, और ये नेम किसके अंदर है, इस URL pattern के अंदर है। तो ये इसे पकड़ेगा और ये अबाउट अस को इसे पकड़ेगा। हमें इससे कोई इस अगर इसे चेंज करना है इस URL pattern को, अगर मैंने इसे चेंज कर लिया, समझिए अबाउट अस कर लिया, ओके अबाउट अस कर लिया, अब मुझे इसमें चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं होती है, कहीं पर भी चेंजेस नहीं करना है, सिर्फ आपको यहाँ पर चेंजेस करना है। अब ये जो URL pattern है किसे पकड़ेगा फर्स्ट, ये नेम को। अब ये नेम कहाँ पर डिफाइन है, बेस डॉट एच टी एम एल के अंदर ये अबाउट अस, ओके सेम नाम है, मगर इससे ये फेल हो जाता है। जब भी आप ये URL pattern देखोगे स्लैश अबाउट, ये बिल्कुल सही से ये फेल हो जा हो जाता है। किस तरह आप देखेंगे, कंट्रोल एस कर लो इसे और चलते यहाँ पर और इसे रिफ्रेश कर लो। ओके, तो ये अबाउट हमारा नीचे वाला था। होम पर चले, होम पर आ रहे हैं हम और यहाँ पे अबाउट पर क्लिक करना, ये अबाउट भी आ रहा है, ये अबाउट भी आ रहा है, तो ये दोनों काम कर रहे हैं। देख लेते हैं, हमने कंट्रोल एस नहीं किया शायद। ओके, तो इसे भी सेव करना है आपको। ओके, कंट्रोल एस कर लो, नीचे देख लेना, यहाँ पे रिलोड हो रहा है, ये रिलोडिंग, और ये बिल्कुल सही से सर्वर काम कर रहा है। ओके, जब आप सेव करते हो किसी चीज़ को, आप चेंजेस करते हो तो ऑटोमेटिकली कंट्रोल एस करने से ये सर्वर रिलोड होता है। ओके, ये भी ध्यान रखना है। आप देखते हैं, तो मैं इसे क्लिक करके देखता हूँ तो देखना पेज नॉट फाउंड. ओके, क्यों आ रहा है ये, क्योंकि इसका जो नाम है हमने नेम अबाउट अस लिखा है और इसका URL pattern भी क्या है, अबाउट अस। मगर जब हम यहाँ पर लिख रहे थे, यहाँ पर जब यहाँ पे स्लैश अबाउट, ओके, डायरेक्टली हम उसका URL पैटर्न यहाँ पे लिख रहे थे, उसका कोई रेफरेंस नहीं लिख रहे थे। ओके, तो हमें वहाँ पर URL पैटर्न चेंज हो चुका है यहाँ पर, तो हमें इसी URL पैटर्न को यहाँ पर भी चेंज करना होगा। तो ये तो बड़ी दिक्कत होती है क्योंकि हम बार-बार यहाँ पे अबाउट लिख, लिख ले, यहाँ पे बहुत सारे हैं, तो हर एक चीज़ के लिए हमें चेंजेस करने होंगे। मगर इससे एक फ़ायदा होता है, जैसे कि हम यहाँ पर जैसे हम नाम लिखते हैं, इससे क्या फ़ायदा होता है, हम यहाँ पर URL पैटर्न में कुछ भी लिख लें, जैसे यहाँ पे अबाउट अस लिखा, मैंने बहुत सारा URL पैटर्न कुछ भी लिख लिया इस तरह, कंट्रोल एस कर लो इसे, और यहाँ पे देखना base dot H T M L के अंदर हमने सिर्फ नाम लिखा है, जैसे यहाँ पर नाम लिखा है ये नेम और ये अबाउट अस, कुछ भी लिख सकते हैं, नाम में कुछ रखा नहीं, कुछ भी आपकी मर्जी से भी लिख सकते हैं, मगर नेमिंग कन्वेंशन वही लिखिए, जैसे आप अबाउट के लिए लिख रहे हैं तो अबाउट, अबाउट के लिए ही लिखिए। ओके, वही नाम आप यहाँ पर करली ब्रेसेस के अंदर पर्सन URL और सिंगल कोट के अंदर अबाउट अस, अबाउट अस जो भी नाम यहाँ पे लिखा गया है वही नाम लिखना है, और यहाँ पे एंकर टैग क्लोज और ये लिंक। तो इससे एक फ़ायदा होता है, कंट्रोल एस कर लो, यहाँ पर हमने URL पैटर्न कुछ भी लिखा है देखना। ओके,
तो इसमें एक फायदा होता है, जैसे हमने यहाँ पर बहुत सारा URL लिखा है, फिर भी यहाँ पे चलिए यहाँ पर बेस डॉट एच टी एम एल के अंदर यहाँ पे सिर्फ नाम है अबाउट अस। ओके, तो ये सिर्फ पकड़ेगा किसे, ये नेम को पकड़ेगा, यहाँ पर ये नेम वाला। ओके, यहाँ पर URL पैटर्न में कुछ भी हो सकता है, मगर ये पकड़ेगा सिर्फ नेम को। ओके, तो हर एक चीज को आपको कंट्रोल एस करना है। ओके, तो कंट्रोल एस कर लो, इससे भी कंट्रोल एस कर लो। तो यहाँ पे देखना ये रिलोड हो रहा है ऑटोमेटिकली, देखना जैसे आप कंट्रोल एस करते हो ये सर्वर ऑटोमेटिकली रिलोड, रिलोड होता है। ओके, तो चलते हैं यहाँ पर वेब सर्वर के अंदर और इसे रिफ्रेश कर लेते हैं। फर्स्ट रिफ्रेश हो चुका है। अब होम पर, ये होम पर है ऑलरेडी, तो ये पहला अबाउट वाला है, जैसे कि ये काम नहीं करेगा, हमने URL पैटर्न चेंज कर लिया है। अब ये जो अबाउट अस है, हमने तो URL पैटर्न चेंज किया है बहुत बार, बहुत सारा। ओके, जैसे ये अबाउट अस लिखा है, वहां पर अलग सा URL पैटर्न है। जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर देखना यहाँ का जो URL पैटर्न है ये अलग है, जैसे हमने उसके अंदर कुछ भी डाला है। ओके, मगर ये पकड़ रहा है किसी नाम को, तो इसलिए इस यहाँ पर आपको एरर नहीं शो करेगा, ये बिल्कुल परफेक्टली URL पैटर्न आप यूज कर सकते हैं। ओके, ये अप्रोच बहुत ही सही है। URL पैटर्न के लिए आप हाइपरलिंक बनाते हैं, बिल्कुल सही ये तरीका होता है। ओके, ये कोर्स के लिए सिंपल ये कोर्स में चला जाएगा। ओके, तो आपको क्या करना है सिंपल हर एक चीज के लिए, जैसे हम यहाँ पर बना रहे हैं ये बेस के लिए, तो यहाँ पर आपको हर एक चीज के लिए यहाँ पे नाम डिफाइन करना है। ओके, तो यहाँ पर आपको क्या करना है इसके लिए भी, तो इसे हटा लेते हैं।
तो सिंपल यहाँ पे url और url के अंदर यहाँ पे नाम लिखना है, कोर्स लिख लो। ओके, यहाँ पे कोर्स लिखना, कंट्रोल एस करना और इसका नाम आपको कहाँ पर देना है ये ध्यान रखना है। जब आप इनसाइड, ये जो हम कोर्स लिख रहे हैं इनसाइड एप्लीकेशन के अंदर कोर्स का URL pattern डिफाइन किया गया है, तो इसके लिए क्या करना है आपको, तो इस कोर्स कोर को बंद कर लेते हैं, कोर्स के अंदर चलते हैं और कोर्स के अंदर चलते हैं और इसके URL pattern के अंदर चलते हैं और ये URL pattern किसे इंक्लूड कर रहा है, लर्न Django, इस फंक्शन को रेंडर कर रहा है। ओके, तो इसके अंदर आपको नाम देना है यहाँ पर, ओके, ना कि यहाँ पर देना है। जैसे हम इनसाइड एप्लीकेशन के अंदर लिख रहे हैं उस यहाँ पर भी देना है, सिर्फ यहाँ पर नहीं देना है। जैसे यहाँ पर URL pattern है, मेन URL pattern है, यहाँ पर नाम नहीं देना है आपको, आपको नाम देना है कोर्स इनसाइड एप्लीकेशन के अंदर ही। यहाँ पर कॉमा कर लो और यहाँ पे नेम कर लो इक्वल्स टू और इसके अंदर आपको नाम देना है। जैसे कोर्स सिंपल लिख सकते हैं कोर्स, ओके कोर्स, और ये नाम है, ये नाम हमने कहाँ पर डिफाइन किया है, यहाँ पर, ये सिर्फ नाम डिफाइन किया है। अब ये बिल्कुल सही पकड़ लेगा इसे, और ये पकड़ लेगा इसे, और ये पकड़ लेगा ये मेन जो URL pattern है इसके अंदर, ये इसे पकड़ लेगा। ओके, तो किस तरह काम करता है देखना यहाँ पर एक बार। जैसे कि मैं इसे हर एक चीज को कंट्रोल एस कर लो, यहाँ पर भी कंट्रोल एस कर लो और इस बेस डॉट एच को भी कंट्रोल एस कर लो। चलते यहाँ पर और मैं होम पे चला जाता हूँ और चलते कोर्स के अंदर फिर से। तो यहाँ पे देखना बिल्कुल सही से काम कर रहा है। हमने क्या चेंजेस किए यहाँ पर देखना, हमने यहाँ पर बहुत सारा कोड लिख रहे थे, कोर स्लैश कोर लिख रहे थे, देन यहाँ पे स्लैश लर्न डीजे लिख रहे थे, बहुत सारा चीजें लिख रहे थे। मगर यहाँ पर सिर्फ आप URL pattern का जब यूज करते हो, यहाँ पे सिर्फ आपको नाम देना आता है। अब वो नाम कहाँ पर लिखा जाता है, इनसाइड एप्लीकेशन के अंदर। जब आप इनसाइड एप्लीकेशन के अंदर URL pattern लिखते हो तो यहाँ पर आपको नाम लिखना है नेम, ये नेम पकड़ेगा इसे लर्न डीजे को। जैसे कि ये फ्लो तो फ्लो तो इस तरह चलता है, जैसे ये कोर, कोर्स के अंदर क्या इंक्लूड है, कोर्स, कोर्स डॉट यू आर एल्स, ये कोर्स डॉट यू आर एल्स कहाँ पर है, यहाँ पर। ये लर्न डीजे को पकड़ेगा। अब यहाँ तक तो ये बिल्कुल सही है, इंक्लूड कर रहा है व्यू फंक्शन को लर्न Django को, और लर्न Django कहाँ पर, ये यहाँ पर, जैसे कि ये कोर्स है व्यू डॉट पी वाई को, यहाँ पे देखना लर्न Django ये व्यू फंक्शन है और ये रिटर्न कर रहा है रेंडर रेंडर फंक्शन, मतलब रेंडर किसे कर रहा है, course slash course info dot H T M L को। तो ये पेज आपको शो करेगी, ये जो टेम्पलेट्स के अंदर है ये, इसे ये रेंडर कर रहा है, इसके अंदर जो भी कोड लिखा गया है ये रेंडर कर रहा है। और ये जो पेज है किसे एक्सटेंड कर रही है, course slash base dot H T M L को। Okay, base dot H T M L की जो भी चीजें हैं ये बिल्कुल एक्सटेंड करेगी, इनहेरिट करेगी। ओके, जो core info dot H T M L है और इसके अंदर जो हमारा नेविगेशन बार है तो ये, ये URL pattern ही ढूंढेगा और ये चला जाएगा ऑटोमेटिकली यहाँ पर।
ये सारी चीज़ें ये फ्लो में चलती जाएगी। ओके, तो इस तरह ये फ्लो होता है। ये बिल्कुल सही तरीका होता है, जेन्युइन तरीका है कि URL पैटर्न की हाइपरलिंक इस तरह बनाओ आप। ओके ओके, तो आपको आगे कभी भी दिक्कत नहीं आती है किसी भी चीज पर, आपको कोड बार-बार लिखने की जरूरत नहीं होती है। ओके, बिल्कुल आसान तरीके से आप इसे यूज कर सकते हैं। अब इसे एक कि आप URL पैटर्न में कुछ भी लिख लो, अब इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। जैसे नाम में एक बार आप नाम डिफाइन कर लिया यहाँ पे URL पैटर्न कोर्स, तो इस URL पैटर्न में कुछ भी लिख लो, यहाँ पर भी कुछ लिख लो, और यहाँ पे जो इनसाइड यूआरएल्स है यहाँ पे कोर की जगह आप यहाँ पर भी कुछ भी लिख लो। कंट्रोल एस करना जरूरी है हर एक बार, जैसे जैसे आप चेंजेस करते हो। ओके, ये रिलोड होता है हमारा सर्वर ऑटोमेटिकली। और यहाँ पे चलते हैं इसे रिफ्रेश करके। ओके, हमने गलत लिखा क्योंकि ये URL पैटर्न ऑलरेडी दिखा रहा है, इसे हटा देते हैं, फिर से रिफ्रेश करते, मैं इसे हटा देता हूँ। ओके, फिर से अरे यार मुझे यहीं पर ये करना था, इंटरप्रेस। ओके, तो इससे कोई मतलब नहीं बनता है कि URL पैटर्न आप क्या बनाते हो। जैसे मैं यहाँ पे कोर्स पर क्लिक करूँ तो देखना यहाँ पे URL पैटर्न तो ये कुछ भी है, कोर डिजिट मैंने कुछ भी लिख लिया, मगर इससे कोई मतलब नहीं बनता है। इससे सिर्फ ये पकड़ता है किसे, ये नाम को, ये कोर्स जो पकड़ रहा है नाम को, ये भी नाम को पकड़ रहा है। ओके, तो यहाँ पे क्या पकड़ रहा है, तो यहाँ पे चलते हैं, जो base dot H T M L है ये कोर्स को पकड़ रहा है, पकड़ रहा है। ओके, और ये कोर्स कहाँ पर लिखा गया है, यूआरएल्स इसके अंदर, और ये कोर्स नाम को पकड़ के पकड़ेगा, ना कि URL को। इससे कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ ये नाम को पकड़ेगा और ये नाम पकड़ेगा हर एक चीज को। जैसे URL में कुछ भी लिख लो आप, अब ये URL तो ये URL तो पकड़ेगा। ओके, और इसका मेन URL हमने डिफाइन किया इसके अंदर, जो CodeWithKiran 15 के अंदर, इनसाइड एप्लीकेशन, इनसाइड प्रोजेक्ट के अंदर, और इस, इसके अंदर भी कुछ भी लिख लो, आपको कहीं पर भी चेंजेस नहीं करना होता है। ओके, तो इससे आपको ये क्लियर हो चुका होगा कि URL पैटर्न लिखने के बहुत सारे तरीके होते हैं। इसमें से आप जब नाम को डिफाइन करते हो तो बेहतर होता है, जेन्युइन तरीका है। जैसे URL पैटर्न में कुछ भी लिख लो, यहाँ पे सिर्फ नाम, आपका नाम सेम होना चाहिए, जहाँ पर आप बेस डॉट एच टी एम एल या किसी भी एच टी एम एल पेज के अंदर आप नाम लिख रहे हैं URL पैटर्न का, वो सेम होना चाहिए। ओके,
तो हमें क्या ध्यान रखना है, जैसे कि हम ये जो कोड, ये जो URL पैटर्न लिख रहे थे slash about directly URL pattern, तो इससे बहुत बड़ी दिक्कत हो सकती है आगे जब आप प्रोजेक्ट बनाते हो तो URL पैटर्न जब डिफाइन करोगे तो हर एक चीज़ को आपको हार्ड कोडिंग करनी होगी। ओके, अलग-अलग चीज़ें लिखनी होगी, मगर इससे ये एक बेहतर तरीका हो सकता है ये कि इसका नाम लिखिए।
तो ये ये एक बेहतर तरीका है, जैसे कि आप URL pattern लिखे URL Tag के अंदर, और यहाँ पे जो भी नाम है आपके URLs का यहाँ पे नाम लिखिए। तो ये बेहतर तरीका है, हम इसे ही यूज करने वाले हैं आगे आने वाले वीडियो में, तो इसे आप फॉलो करिए क्योंकि ये ही बेहतर है। जब भी आप URL pattern बनाते हो तो आगे आपको आने वाले जब भी प्रोजेक्ट बनाएंगे आप बड़े-बड़े, तब आपको कुछ दिक्कत नहीं आने वाली है। ओके, तो इसी अप्रोच को आपको यूज करना है, फॉलो करना है, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि सारी चीजें आपको इस वीडियो की जो भी URL hyperlink है आपको समझ में आई होगी। और इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video.